Hello students, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, this is part 2 of class 4th maths chapter Carts and Wheels. ये चैप्टर आपका शेप सर्कल के बारे में है। ये आप प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं। इस बार पार्ट वन वीडियो में हमने सेंटर के बारे में देखा जो मिड पॉइंट होता है सर्कल का। उसके बाद radius, distance between centre and circle. Centre और सर्कल के बीच की जो डिस्टेंस है उसे हम रेडियस कहते हैं। एक सर्कल की सभी रेडियस इक्वल लेंथ की होती है। जितनी बड़ी रेडियस होगी सर्कल उतना ही बिगर होगा और सर्कल जितना छोटा होगा रेडियस उतनी ही छोटी होगी। ये कुछ कॉन्सेप्ट्स होपफुली आप सभी को क्लियर होंगे। अब बात करते हैं रिमेनिंग टॉपिक्स के जो कि हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोई भी बच्चा अगर न्यू हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। So we were on page number 87, जहाँ पे आपको कुछ डिज़ाइंस दिए हुए हैं जो सर्कल को यूज़ करके आपने बनाए हैं। Daljit has made these designs using a compass. Compass किसे कहते हैं? ये देखिए, ये है कंपास, आप सभी के ज्योमेट्री बॉक्स में होगा, जिसमें एक साइड पॉइंटेड निब होती है और दूसरी साइड पेंसिल को होल्ड करने के लिए होल्डर होता है। इसको यूज़ करके आप सर्कल बनाते हैं। पिन को रखते हैं सेंटर में, ऐसे प्रेशराइज करते हैं पिन के ऊपर और पेंसिल को लूज छोड़ देते हैं चारों तरफ। जब इसको घुमाते हैं तो एक सर्कल ड्रॉ होता है आपका। ये देखिए ऐसे। तो उसको यूज़ करके देखिए दिलजीत ने कुछ डिज़ाइन बनाए हैं। जैसे पहले उसने तीन सर्कल्स बनाए और इसको यूज़ करके एक प्लांट बना दिया, फिर ये तीन सर्कल है, उसके बाद यहाँ पर वो कुछ डिज़ाइन ड्रॉ कर रही है। His sister came and started making more designs with him. Daljit की सिस्टर आती है और वो उसके साथ कुछ और डिज़ाइन बनाने लगती है। जैसे उसने फोर यहाँ पर सर्कल्स ड्रॉ किए, उसके बाद जो कॉमन एरिया है इन सभी का उसको शेड कर दिया। अगर आप अब इनको इरेज कर दे तो देखिए एक बहुत सुंदर फ्लावर ये बन जाएगा। ऐसी एट सर्कल का भी एक फ्लावर बनता है जो अभी आपको दिखाएंगे। Do you want to make such design? To make such design you will need to use a compass. आपको भी कुछ ऐसे डिज़ाइन बनाने हैं, ऐसे डिज़ाइन बनाने के लिए आपको कंपास चाहिए होगा। ये होता है compass. Using a compass. Compass को यूज़ कैसे करना है? Have you seen a compass before? आपने कभी कंपास पहले देखा है? ज़रूर देखा होगा, लेकिन क्योंकि छोटी क्लासेस में आप हैंडल नहीं कर पाते, कई बार इससे चोट लग जाती है, इसलिए आपको यूज़ करने के लिए नहीं दिया जाता है और आप अलग चीज़ों से जो सर्कुलर ऑब्जेक्ट है उनसे सर्कल बनाते हैं। How will you use this to make a circle? कैसे आप इसको यूज़ करेंगे? Open your compass. Compass को ओपन करिए, खोल लीजिए ऐसे। Press the tip of the compass on the paper. ये टिप प्रेस करिए कंपास की पेपर के ऊपर। Hold the compass from the top. Top से इसको पकड़िए, यहाँ से या यहाँ से नहीं पकड़ना है। Without moving the tip try to move the pencil. ध्यान रखिएगा सारा जो प्रेशर है आपका वो निब के ऊपर होना चाहिए।
इसके ऊपर। इसको आपको हिलने नहीं देना है और पेंसिल को लूज छोड़ दीजिए, ये अपने आप चारों तरफ घूमेगी तो सर्कल अपने आप ड्रॉ हो जाएगा। तो आपको प्रेशराइज इसको करना है, इसको थोड़ा सा टाइट पकड़ के रखना है ताकि ये हिले ना अपनी जगह से, और पेंसिल को आप लूज छोड़ के चारों तरफ घुमाएंगे तो वो खुद ट्रेस कर देगी सर्कल को। ओके, इस तरीके से आप सर्कल ड्रॉ करते हैं। Look for a mark where you had kept the tip of the compass. जहाँ पर आपने कंपास की टिप रखी है बिल्कुल सेंटर में सर्कल के, जहाँ पर आपने टिप रख के ये बनाया है, ये होती है, ये जैसे इसने बीच में रखा है, ये होता है सर्कल का centre. The mark is the centre of your circle. Is this circle better than one you made earlier without a compass? आपने जो पहले बनाए थे और अब जो कंपास से बनाए हैं, ऑब्वियसली ये वाला बेटर होगा। Draw the radius of the circle and measure it. उसकी रेडियस ड्रॉ करिए और मेजर करिए कि रेडियस कितनी है। Now you can make your own design like Diljit had made. How many did you make? आपको भी अब अपने कुछ डिज़ाइंस बनाने हैं कंपास को यूज़ करके। मैं कुछ डिज़ाइन आपको दिखा देती हूँ जहाँ से आप आइडिया ले सकते हैं। ये देखिए कंपास एट जो मैंने कहा था सर्कल्स को यूज़ करके आप बना सकते हैं, और फिर उसके बाद बाकी को इरेज करके अगर आप इतना छोड़ देंगे, ये सिर्फ डिज़ाइन इतना, तो फिर इसमें अलग डिज़ाइन करके आप कुछ बहुत सारे डिज़ाइन इससे भी बना सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये एक बच्चे ने बनाया, ये सिर्फ डिज़ाइन रखा उसने, उसके बाद इसके अंदर बहुत सारे डिज़ाइन बनाए हैं और कुछ सर्कल्स उसने ड्रॉ कर लिए हैं। ये कुछ डिज़ाइन है जो आपने सर्कल से बनाए। एक बड़ा सर्कल ड्रॉ किया, दो यहाँ पर, ये देखिए छोटे रेडियस के सर्कल, एक ऐसे एक ऐसे, फिर इसके अंदर एक और circle, one more one more, और यहाँ पर दो छोटे सर्कल्स। आप ऐसा भी कुछ बना सकते हैं, समथिंग लाइक this. ये इजी भी रहेगा। फोर सर्कल्स, फोर ये बनाना आपको सिखाया है पेटल पहले, और इनके बीच में कुछ शेप्स और यूज़ करके circle and triangle. Okay, next. अच्छा ये गेस करिए ये डिज़ाइन कैसे बना होगा ये वाला। इसमें हमने पहले एक सर्कल बनाया, उसके बाद थोड़ा छोटा रेडियस लेके यहाँ से एक आधा सर्कल ड्रॉ किया, पूरा नहीं करना है, कंपास को आपने यहाँ रखा और सिर्फ इतना ही सर्कल ड्रॉ किया। उसके बाद कंपास को यहाँ रखा और इधर से एक ऐसे सर्कल ड्रॉ किया, तो तब जाके ये शेप ऐसे बनी है। आप भी इधर एक ऐसा ही डिज़ाइन जो है बनाएंगे। पहले एक सर्कल बनाइए, ये इसका सेंटर है, फिर यहाँ पे एक पॉइंट लीजिए, यहाँ एक आधा सर्कल बनाइए, फिर यहाँ पर एक पॉइंट लीजिए, यहाँ पर ऊपर की तरफ एक आधा सर्कल बनाइए। इस तरीके से ये डिज़ाइन आपका तैयार होगा। Is it a circle? क्या ये सर्कल है? Naina was making a circle. Naina एक सर्कल बना रही है। Ravi asked her for an eraser. Ravi उससे इरेजर मांगता है। She kept her compass and give him the eraser. वो अपना कंपास रख देती है, इतना ही सर्कल उसने ड्रॉ किया था अभी तक। कंपास रख के इरेजर देने लगती है। Then she started again to complete her circle. फिर से वो शुरू करती है सर्कल बनाने का, लेकिन पहले उसने ये सर्कल बनाया था, दोबारा उसने ये बनाया। गेस करिए Why did Neena get such drawing? Neena की ड्राइंग ऐसी क्यों बनी? क्योंकि पहले उसने सेंटर दूसरा लिया था, पहले ये सेंटर था, अभी उसने ये सेंटर लिया। अगर सेंटर आपका चेंज होगा तो सर्कल शिफ्ट हो जाएगा। पहले आप ये सर्कल बना रहे थे, अब आपने यहाँ पर सेंटर लिया तो ये सर्कल बनेगा। तो नीना ने इसको सेंटर लेके थोड़ा सा सर्कल ड्रॉ किया, पूरा नहीं किया। अब क्योंकि उसने सेंटर चेंज कर दिया तो पूरा सर्कल भी चेंज हो गया उसका। तो आप लिखेंगे because she moved the centre. Can the circle have more than one centre? क्या किसी सर्कल में, इसका आंसर होगा because she change the या मूव the centre. क्या किसी सर्कल में एक से ज़्यादा सेंटर हो सकते हैं? आंसर है नो। एक सर्कल का सिर्फ एक मिड पॉइंट होता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। यूनिक पॉइंट होता है वो बिल्कुल बीच वाला। Another day Neena was using a compass to make circle but it came out like this. दूसरी बार नीना फिर से सर्कल बना रही थी, फिर वो ऐसा बना, वो ऐसे बना रही थी, फिर थोड़ा सा खिसक गया और ये ऐसा हो गया। अब क्या हुआ होगा, हो सकता है कंपास पहले कम खुला हो, अब कंपास, कई बार आपका कंपास लूज़ होता है ना, जब कई बार ज़्यादा खुल जाता है, कम ओपन होता है, तो उस टाइम ऐसा सर्कल आपका बनता है, फिर रेडियस ज़्यादा हो सकती है। Did any one of you ever get a shape like Naina? बहुत बार ऐसा होगा। अब देखिए जब भी कभी आप बनाएंगे, कंपास अगर आपका लूज़ रह गया पेंसिल में, या फिर यहाँ से लूज़ होता है, की आती है कंपास की इसको टाइट करने की, तो कंपास अगर लूज़ है, आपने सर्कल ड्रॉ करना शुरू किया इतनी रेडियस का, बीच में कंपास ज़्यादा लूज़ हो गया, बड़ा सर्कल बन गया। तो ऐसा कई बार आपके साथ भी होगा जब आप सर्कल ड्रॉ करेंगे। Oh the screw of the compass is loose, अरे ये तो उसका स्क्रू लूज़ है, let me tighten it. मैं फिर से इसको टाइट करती हूँ और कंपास ताकि स्लिप ना हो। Fit the centre. Sadiq and Samina wants to make circle for themselves. Sadiq और समीना सर्कल बना रहे हैं। I will make it with compass, ये कहता है मैं कंपास से बनाऊंगा। I will trace it with bangle, और मैं इसको बैंगल से ट्रेस करूंगी। तो देखिए ये सर्कल बना रहा है कंपास से, ये बैंगल से। Then they cut their circles, उसके बाद वो सर्कल कट करते हैं। See my circle has a centre, क्योंकि इसने कंपास से बनाया तो इसको सेंटर पता है, इसका सेंटर ये रहा, लेकिन बैंगल में आपको सेंटर नहीं पता होता। But where is the centre of your circle, लेकिन तुम्हारे सर्कल का सेंटर कहाँ है, सादिक पूछता है। तो समीना कहती है don't worry, see how I find it, चिंता मत करो, देखो मैं कैसे निकालती हूँ। She folded her circle into half. अगर आपको एक ये दिया जाए और आपको कोई सर्कल दे दिया जाए, सेंटर फाइंड करना हो, उसको आधा फोल्ड कर दीजिए एक बार ऐसे, और फिर से आधा ऐसे फोल्ड कर दीजिए, जो ये पॉइंट मिलेगा आपको, दोनों का कॉमन पॉइंट ये होता है आपका सेंटर। तो आप क्या करेंगे, अगर आपको एक सर्कल दे दिया गया उसे हाफ करिए ऐसे, फिर उसे हाफ करिए ऐसे, दोनों साइड से जो बीच का पॉइंट आपको मिलेगा, ये पॉइंट, ये होता है आपका सेंटर।
Okay, can you see the two creased line crossing each other? क्या तुम्हें दोनों क्रीज्ड वाली लाइन एक दूसरे को क्रॉस करती हुई दिख रही है? यस, यहाँ पे क्रॉस कर रही है, मिल रही है। See, I put a point where these lines cross, this is the centre of the circle. तो ये सर्कल का सेंटर है। अगर ऐसा कोई आपके स्कूल में प्रोजेक्ट होता है, आपकी टीचर आपको एक सर्कल दे पेपर से कटा हुआ और कहे कि इसका सेंटर फाइंड करो, तो आप उसको दो बार फोल्ड करेंगे, एक बार ऐसे फिर एक बार ऊपर से, और जहाँ पे दोनों लाइंस आपकी कट करेगी वो होता है आपका centre. Now you trace a circle on the paper using a bangle. अब आप भी एक चूड़ी से, बैंगल से सर्कल ट्रेस करिए, उसको कट करिए और उसका सेंटर फाइंड करिए, जैसे समीना ने किया है। We can also make the design on paper 88। Design जो दिया हुआ था आपको 88 पेज नंबर पर, कैसे आप उसको ड्रॉ करेंगे? आपने एक सर्कल ड्रॉ किया, उसके यहाँ से एक सीधी लाइन खींची, फिर यहाँ पे रख के आधा सर्कल नीचे बनाया, आधा ऊपर बनाया, नीचे वाला छोड़ दिया। इस तरीके से आपका ये डिज़ाइन, या फिर पूरा बना के इरेज कर दीजिए ऊपर वाला। इस तरीके से आपका ये डिज़ाइन प्रिपेयर होता है। नेक्स्ट है balancing act. Can you balance a plate on your finger? एक प्लेट लीजिए, अपनी एक उंगली पे उसको बैलेंस करके दिखाइए, रोक के दिखाइए कैसे। I will balance it, मैं इसको बैलेंस करता हूँ। इसकी प्लेट बैलेंस नहीं हुई, गिर गई। क्यों? क्योंकि इसने सेंटर में अपनी उंगली नहीं रखी, इधर रखी थी कॉर्नर में। ऊप्स, I try again, मैं फिर से ट्राई करता हूँ। तो ये अब इसने बिल्कुल सेंटर में रखी, अब ये बैलेंस हो जाएगी। I think I have found the centre of the plate. जहाँ से आपकी प्लेट बिल्कुल बैलेंस हो जाए आपकी उंगली पे, गिरे ना कुछ देर के लिए, थोड़ी देर बाद तो वो डिसबैलेंस होकर गिरी जाएगी, वो उसका सेंटर होता है। You also try to find balance a plate और a round lid on your finger. आप भी कोई गोल चीज़ हो अगर आपके घर में प्लेट वगैरह, कांच की मत लीजिएगा, पत्थर की मत लीजिएगा, वो टूटेगी तो गिरेगी तो टूट जाएगी। कोई भी स्टील की ले लो और उससे ट्राई करो अपने हाथ पे बैलेंस करने की और उसका सेंटर फाइंड करने की। स्पिन द टॉप, लट्टू को स्पिन कराना है। Zakir, Appu, Naina and Guddu. Zakir, Appu, Naina, Guddu were getting bored, चारों बोर हो रहे हैं, हमें दिखाई दे रहा है। It was raining, क्योंकि बाहर बारिश हो रही है, बाहर नहीं खेल सकते। So they could not go out to play, इसलिए वो बाहर खेलने नहीं जा सकते। सडनली अप्पू सेड, तो एकदम से अप्पू कहता है let's each make a top, चलो सभी एक लट्टू बनाते हैं। They took a piece of cardboard, वो कार्डबोर्ड थोड़ा सा मोटा जो गत्ता होता है आपका, उसको लेते हैं। ट्रेस अ सर्कल, एक सर्कल ट्रेस करते हैं। Then they made a hole and put a match stick in it, उसमें एक होल करते हैं, छेद करते हैं और उसमें एक मैच स्टिक घुसा देते हैं। देखिए जाकिर ने ऐसे किया, यहाँ पर मैच स्टिक डाली, अप्पू ने यहाँ, नैना ने यहाँ, गुड्डू ने यहाँ। Whose top will not spin at all, किसका टॉप बिल्कुल भी स्पिन करेगा ही नहीं। तो इसमें जाकिर नैना। नैना का इन दोनों का बिल्कुल नहीं करेगा, गुड्डू का भी नहीं, गुड्डू का थोड़ा बहुत कर सकता है, लेकिन इन दोनों ने तो बिल्कुल कॉर्नर में ये लगा दिया स्टिक, इनका नहीं स्पिन करेगा। Whose top will spin a little, किसका टॉप थोड़ा सा स्पिन करेगा? गुड्डू का, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। Whose top will spin the best, किसका टॉप सबसे अच्छे से स्पिन करेगा? अप्पू का, क्योंकि उसने बिल्कुल बीच में, बिल्कुल सेंटर में स्टिक लगाई है। In whose top the skip skip stick is nearest to the centre, किसके जो स्टिक है वो सबसे पास है सेंटर के? अप्पू के। अप्पू की जो स्टिक है वो सबसे पास है, इसलिए उसका टॉप जो है वो स्पिन करेगा। मेक योर ओन टॉप, अब आप खुद अपना एक टॉप लट्टू बनाइए। आप भी एक कार्डबोर्ड लीजिए, काटिए, उसके बीच में स्टिक डाल दीजिए और फिर उसको रख के गोल गोल घुमाइए और देखिए कि वो कितने अच्छे से स्पिन करता है। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, इसी के साथ चैप्टर आपका फिनिश होता है। होपफुली जो टॉपिक्स है वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इस चैप्टर से क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे आपके जब क्वेश्चन आंसर्स करेंगे वर्कशीट से। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching.